India ने सरकार बनाने की कोशिश की शुरू, Patnaik और जगन निशाने पर। ममता बनर्जी के सहारे बड़ा खेल करने की तैयारी में कांग्रेस। एक जून की मीटिंग में ममता रहेंगे दूर, फिर उन पर सभी की नजर। इंडिया गठबंधन ने सरकार बनाने की कोशिश शुरू कर दी है। गठबंधन की तरफ से दावा किया जा रहा है कि उन्हें आसानी से 300 सीटें मिल जाएंगी। बीजेपी किसी भी हाल में 200 के ऊपर जाने वाली नहीं है, लेकिन फिर भी इंडिया गठबंधन की तरफ से प्लान बी पर काम शुरू हो गया है। अगर सरकार बनाने के लिए कुछ नंबर कम पड़ते हैं तो उसकी भी तैयारी शुरू कर दी गई है और इस काम की शुरुआत की है तेजस्वी यादव ने। उन्होंने नीतीश कुमार को इंडिया में आने का खुला ऑफर दे दिया है और अगर बिहार में परिणाम इंडिया की उम्मीद जैसे नहीं आए तो नीतीश कुमार को अपने पाले में लाया जा सकता है। इसलिए अब लालू यादव से लेकर पूरा इंडिया गठबंधन नीतीश को लेकर नरम रुख भी दिखा रहा है। यहां तक कि अब नीतीश की बातों का कोई रिएक्शन भी नहीं दिखाई दे रहा है। दूसरी तरफ एनडीए में जरूर नीतीश को लेकर हलचल मची हुई है और इसी के चलते चुनाव में नीतीश को बार-बार सफाई देनी पड़ रही है, लेकिन इस बार नीतीश की बातों पर यकीन किसी को भी नहीं हो रहा है। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि अगर जरूरत पड़ती है तो नीतीश कुमार पाला बदलने में बिल्कुल भी देरी नहीं लगाएंगे, बस उनका सीएम पद बरकरार रहना चाहिए। दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन ने ओडिशा के सीएम naveen patnaik और आंध्र प्रदेश के सीएम जगन मोहन रेड्डी को भी साधने की कोशिश तेज कर दी है। इसके लिए एक बार फिर से ममता बनर्जी की मदद ली गई है। ममता के दोनों के साथ ही काफी अच्छे संबंध बताए जाते हैं। दरअसल आईपैक ने टीएमसी और वाईएसआरसीपी दोनों के लिए ही काम किया है। तो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में ममता और naveen patnaik दोनों ही साथ-साथ काम भी कर चुके हैं। ऐसे में ममता के संबंध दोनों ही नेताओं से अच्छे माने जाते हैं। दूसरा, कभी भी ममता का Patnaik और जगन के साथ किसी तरह का राजनीतिक मतभेद भी नहीं रहा है। ऐसे में ममता बनर्जी की तरफ से naveen patnaik और जगन मोहन रेड्डी से बातचीत भी शुरू कर दी गई है। दरअसल देश की लगभग सभी बड़ी राजनीतिक पार्टियां इस समय या तो एनडीए में हैं या फिर इंडिया गठबंधन में है। सिर्फ वाईएसआरसीपी और बीजेडी यही दोनों पार्टी हैं जो गठबंधन से अलग हैं और दोनों ही पार्टियां एक-एक राज्य में अपनी सरकार में हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि दोनों ही राज्यों में इस बार विधानसभा चुनाव भी हुआ है। आंध्र प्रदेश में तो वोटिंग भी हो चुकी है, जबकि ओडिशा में तीन चरण का मतदान हो चुका है। आखिरी चरण में एक जून को वोटिंग होनी है और एक जून के बाद ही naveen patnaik अपने पत्ते खोल सकते हैं। वैसे एनडीए की तरफ से भी इन दोनों को साधने की कोशिश की जा सकती है, क्योंकि अब तक दोनों ही नेताओं ने एनडीए से दूरी बनाने के संकेत नहीं दिए हैं। naveen patnaik को तो pm modi अपना दोस्त तक बता चुके हैं, लेकिन नवीन और जगन किस तरफ जाएंगे ये चार जून को ही साफ हो पाएगा। वैसे इस बार के चुनाव में यह भी अभी तक साफ नहीं हो पाया है कि किस दल को बहुमत मिलने वाला है, यानी चुनाव में इस बार कांटे की टक्कर की उम्मीद भी जताई जा रही है।
ऐसे में सभी की नजरें फिलहाल 4 जून पर लगी हुई हैं और जैसा कि अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर चुनाव परिणाम भी उसी तरह से आते हैं तो फिर नई सरकार के गठन में जगन मोहन रेड्डी और naveen patnaik की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका रहने वाली है, क्योंकि यह माना जा रहा है कि दोनों ही नेता अपने अपने राज्य में बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं। आंध्र प्रदेश में लोकसभा की 25 तो ओडिशा में 21 सीटें हैं और सरकार बनाने में ये 46 सीटें बहुत महत्वपूर्ण रोल निभा सकती हैं। 25 आंध्र प्रदेश की और ओडिशा की 21। ये तय माना जा रहा है कि अब इन दो पर नजर दोनों ही गठबंधन की है। अब आगे क्या होगा क्या नहीं होगा यह वक्त बताएगा। अभी तो इंतजार फिलहाल 4 जून का हो रहा है। तो नवदर्पण न्यूज को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि हमारा और आपका संबंध ऐसे ही बना रहे। नमस्कार।